बिहार की कपड़ा नीति देश के सबसे बड़े कपड़ा हब लुधियाना के उद्योगपतियों को पसंद आई थी। जी हां, बिहार के पूर्व उद्योग मंत्री सैयद Shahnawaz hussain लुधियाना और दिल्ली में बिहार इन्वेस्टर्स मीट का आयोजन किया था, जिसमें दोनों शहरों की कपड़ा कंपनियों, विशेष रूप से हौजरी, यान, सर्दियों के कपड़े और एमएफसीजी, ऑटो कंपोनेंट्स और अन्य क्षेत्रों के उद्योगपतियों ने भाग लिया था। हालांकि अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या जिन उद्योगपतियों से Shahnawaz hussain ने बिहार में आने का आग्रह किया था, अब चूंकि Shahnawaz hussain बिहार के उद्योग मंत्री नहीं रहे, तो क्या ये कंपनियां बिहार में आएंगी, क्या ये उद्योगपति बिहार में आ सकेंगे? आपको बता दें कि बिहार इन्वेस्टर्स मीट में एकत्रित उद्योगपतियों को बिहार के पूर्व उद्योग मंत्री सैयद Shahnawaz hussain और प्रमुख सचिव उद्योग विभाग और बिहार सरकार के संदीप पौंड्रिक ने संबोधित किया था और बिहार में विभिन्न क्षेत्रों में उद्योग की संभावना पर विस्तृत प्रस्तुति भी दी थी। हालांकि पूर्व उद्योग मंत्री सैयद Shahnawaz hussain ने ये कहा था कि बिहार की जनता ने अपने मेहनत से पूरे देश में उद्योग को बनाया है और सफल भी बना रहे हैं। बिहार की श्रम शक्ति बिहार की ताकत है, इस बात से पंजाब के उद्योगपति अच्छी तरह से वाकिफ हैं। बिहार सरकार के उद्योग विभाग के प्रधान सचिव संदीप पौंड्रिक ने भी पंजाब के उद्योगपतियों और निवेशकों से बिहार में निवेश करने की अपील की थी। हालांकि इन सब चीज़ों में सबसे बड़ी बात यह है कि क्या ये कंपनियां बिहार में आएंगी, क्या ये निवेशक बिहार में निवेश करेंगे। चूँकि अब Shahnawaz hussain बिहार के उद्योग मंत्री नहीं रहे। लुधियाना में आयोजित बिहार इन्वेस्टर्स मीट में टेक्सटाइल, एमएफसीजी, ऑटो कंपोनेंट्स और अन्य क्षेत्रों की 30 से अधिक कंपनियों ने भाग लिया था। कुछ प्रमुख नाम जिसमें Vardhman group, ST Cotex, Nahar group, sport king, Saluja enterprises, Arisudana group, Garg acrylic group, Logwalia spinning और अन्य बहुत सारी ऐसी कंपनियां थीं जो कि इसमें भाग ले रहे थे। इन सब के अलावा बिहार इन्वेस्टर्स मीट में MFCG, steel cycle parts, auto components, chemical जैसे क्षेत्रों के प्रमुख निदेशकों और कंपनियों के प्रतिनिधियों ने भी भाग लिया था। कपड़ा कंपनियों के अलावा शामिल प्रमुख कंपनियों में TRB group, happy forging, Hero group, Satyam auto components एवं साइकिल आदि शामिल थे। हालांकि लुधियाना में बिहार इन्वेस्टर्स मीट में जुटे कई उद्योगपतियों ने बिहार में निवेश की संभावनाओं पर गंभीरता से विचार करने की बात कही थी। हालांकि लुधियाना में आयोजित बिहार इन्वेस्टर्स मीट में बहुत सारे ऐसे उद्योगपति थे जो कि बिहार में अपनी कंपनियां लगाने के लिए राजी हो रहे थे। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि अब तो सैयद Shahnawaz hussain पूर्व हो चुके हैं, तो अब बिहार में ये कंपनियां क्या आ पाएंगी? क्या महागठबंधन की सरकार इस पर कोई फैसला लेगी? क्या बिहार में कोई कंपनियां लगेंगी? इस पर अभी तक किसी तरह की कोई जानकारी नहीं मिली है। हालांकि इन सब चीज़ों के लिए बिहार को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि बिहार के लोगों को रोज़गार चाहिए।